2022 की Hyundai Azera, Hyundai या Hyundai अभी तक कभी समझ में नहीं आया मुझे। खैर, स्टीयरिंग व्हील पे काफ़ी सारे बटन्स हैं, कुछ स्विचेस भी हैं, मगर प्लास्टिक बहुत ज़्यादा है, थोड़ा सा कम प्लास्टिक अगर ये लोग यूज़ करें तो बहुत अच्छा होगा। अच्छा, डैशबोर्ड इसका फुल डिजिटल है और साथ में कंप्यूटर स्क्रीन भी है काफ़ी बड़ी सी। गाड़ी काफ़ी बड़ी है, काफ़ी स्पेशियस है और अच्छी लग्जरियस सी है। फिर नीचे यहाँ पे कुछ बटन्स दिए हुए इन्होंने, बटन्स थोड़ा सा बेहतर कर सकते थे। ये है सारे मल्टीमीडिया के, फिर वॉल्यूम के लिए स्क्रॉलिंग वाला बटन दिया हुआ है, फिर यहाँ क्लाइमेट कंट्रोल के लिए बटन्स दिए हुए हैं और एक स्क्रीन भी दी है। नीचे आते हैं गियर चेंज करने के लिए बटन्स भी हैं, साथ में ये पैनल है, इसके अंदर आप फ़ोन रख सकते हैं और यहाँ पे अंदर यूएसबी पोर्ट्स भी दिए हुए हैं ताकि आप चार्ज कर सकते हैं या कोई भी डिवाइस कनेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे। पता खैर बंद नहीं हो रहा। अच्छा, साथ में जो है ये यहाँ पे कप होल्डर्स हैं, यहाँ पे हैंड ब्रेक है, ऑटो होल्ड का बटन है और एक आर्म रेस्ट है ड्राइवर के लिए। अच्छा, बाकी इंटीरियर काफ़ी स्पेशियस है, सीट्स बहुत अच्छी हैं, बहुत कंफर्टेबल हैं, और लुक्स भी अच्छे हैं गाड़ी के, बहुत स्लीक से बनाया हुआ है उन्होंने डिज़ाइन। और एक बहुत अच्छा फीचर है वो ये है कि इसमें फुल सनरूफ है। ये चीज़ मुझे बहुत पसंद है कि सनरूफ सिर्फ आगे नहीं पीछे वालों के लिए भी होनी चाहिए। अच्छा, हैंडल तो बहुत अच्छा बनाया है, मगर वही पुराने ज़माने का लॉक का बटन दिया हुआ है, इसको ख़त्म कर सकते थे अब। अच्छा, दरवाज़े को अगर आप देखें तो अंदर बटन्स हैं इसमें विंडोज़ के लिए, वो भी अच्छे हैं। उसमें सिल्वर कलर की थोड़ी डिटेल भी दी हुई है, मिरर को एडजस्ट करने वाला जो बटन है उसमें भी सिल्वर डिटेल्स हैं। ओवरऑल गाड़ी तो अच्छी है, फिनिशिंग अच्छी है। अच्छा, पीछे गाड़ी बहुत लंबी है तो पीछे वाले पैसेंजर्स के लिए आराम से टांगे बिछाने की जगह है, एलसीडी स्क्रीन्स भी हैं और बाकी बहुत ज़बरदस्त जगह है बैठने की। बेसिकली Hyundai का एक luxury ब्रांड भी है, उसका नाम है जेनेसिस, और उसमें एक गाड़ी है जी एटी, तो उसी के ही शेप पे ही ये गाड़ी बेस्ड है, इसीलिए गाड़ी इतनी लंबी है क्योंकि वो गाड़ी बहुत बड़ी है, यानी वो कैमरी और सिविक या अकॉर्ड से तो बहुत बड़ी है। ये मैं कंपेयर करूँगा जैसे टोयोटा एवलॉन या होंडा लेजेंड या कैमरी या अकॉर्ड से जो बड़े मॉडल्स होते हैं उनके टक्कर की है ये गाड़ी। पीछे की टेल लाइट आप देखें कितनी ज़बरदस्त है, बिल्कुल नए स्टाइल की है, शायद आप लोग को पसंद आए। और नीचे एग्जॉस्ट पाइप भी दिए हुए हैं सिल्वर कलर के, अच्छे लग रहे हैं। ओवरऑल डिटेल्स अंदर बाहर की बहुत अच्छी हैं। और एक चीज़ मुझे और बहुत पसंद आई कि इसका जो रूफ़ का जो डिज़ाइन है वो बहुत स्लीक है। व्हील्स इसमें ठीक है, काफ़ी फ्यूचरिस्टिक है, मगर आप अभी फ्रंट देखिए तो उसके बाद फिर जज कीजिएगा पूरी गाड़ी को। आ, देख सकते हैं आप ये जिसका रूफ स्टाइल है वो मुझे पसंद आया कि बहुत ही डिफरेंट किस्म का है। अच्छा, ये है इसका फ्रंट का डिज़ाइन। नई वाली ग्रिल तो मुझे पसंद आई है डायमंड शेप, मगर जो हेडलाइट्स हैं बहुत ही लग रहा है जैसे गाड़ी रो रही है, जैसे इसका नाम अजियत होना चाहिए था। अच्छा, जो ग्रिल है उसमें सिर्फ ये जो पार्ट जहाँ पे आपको रेडिएटर नज़र आ रहा है वो काम का है, वो सिर्फ हवा अंदर भेजता है गाड़ी को ठंडा रखने के लिए। बाकी जो ग्रिल है वो तो ऐसी सिर्फ डिज़ाइन फीचर है, इसीलिए नीचे भी ग्रिल दी हुई है उन्होंने ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हवा अंदर जाए। तो ऊपर की ग्रिल अगर काम की बनाए थे तो नीचे ग्रिल ना दे, देनी पड़ती, गाड़ी का डिज़ाइन और डिफरेंट हो जाता।
खैर कोई बात नहीं। अच्छा, यहाँ पे स्पेक्स देखते हैं इसकी। तो ये इसमें लिखा है 3.5 लीटर यानी पैंतीस सौ सीसी engine है और इसकी प्राइस है one hundred sixty five thousand dirhams की। तो Hyundai की और भी वीडियोस हैं मेरे पास, जेनेसिस की भी वीडियोस हैं, उनके नाम और लिंक्स मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, तो वो आप ज़रूर देखिएगा। बाकी और वीडियोस आपको देखनी हो तो टोयोटा, होंडा, निसान, वो सब मेरे चैनल पर हैं, ज़रूर जाके देखिएगा।